Hello everyone, welcome back to our channel Benchmark Study आज हम लेकर रहे हैं RBI News जिसमें हम कवर कर रहे हैं Past 6 Months की RBI Related News इसका Part 5 हमने पहले ही 4 पार्स अपलोड कर रखे हैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिक्शन बॉक्स में मिल जाएगा प्लेलिस्ट का चली सीधा लेक्शर को स्टार्ट करते हैं और पढ़ते हैं RBI News तो सबसे पहली नियूज है हमारी रिगारिंग Guidelines on Responsible Landing Conduct अब देखो जब भी आप बैंक में लोन लेते हो तो आपको collateral के form में कुछ चीज रखनी पढ़ती है तो जब आप कुछ चीज गिरवी रखते हो वो दो टाइप की होगी या तो movable property होगी ठीक है जिसको आप उठाके इधर से उधर लेके जा सकते हो या immovable जैसे कि आपका house हो गया land हो गी उसको आप उठाके नहीं लेके जा सकते ही ठीक है जो removal properties होती हाँ उसके में क्या होता है mortgage और मुवेबल प्रॉपपेटीस और क्या होता है हिए कि आह पकालOOOOň का उसके documents बैंक को देते हो पर तो चीजसे आप ऋकर dealt ले रहे हूं ठीक है तो car loan में क्या होगा जो car के documents होगे RC पे नाम bank car होगा कि financed by this bank ठीक है वो documents bank के पास होगे पर car use आप करोगे ठीक है और फिर जब loan पूरा हो जाता है तो क्या करना पड़ता है आपको documents वापिस लेने होते हैं तो RBA ने क्या देखा कि bank क्या कर रहा है कि जो documents रख ले रहा है अपने पास as a collateral ठीक है as a security ठीक है अपने पास रख रहा है उनको time पर वापिस नहीं कर रहा था जिन से क्या हो रहा था customer को काफे जाए दिक्कत हो रही थी और काफे जादा complaints आ रही थी ठीक है वापिस हटाने पड़ेंगे और अपने रिजिस्टर से एंट्री को निल करना पड़ेगा ठीक है इस security को discharge करना पड़ेगा इस सिंपल सी भाशा में बोले तो security को discharge करना पड़ेगा मतलब आपने पूरा हो चुका है तो इसका timeline कितने देदी आरवे ने सिफ 30 देस और अगर आप यह वापिस नहीं करते हो तो पर दिन 5000 रुपे की penalty लगेगी बैंक को ठीक है जैसे 31st day हो गया ठीक है तो एक दिन का 5000 अगर आप 3500 दिन में देते हो तो 5 दिन का 25,000 रुपे आपको as a compensation देना पड़ेगा customer को ठीक है यह तो की बात आरवे की guidance की तो यहां पर main बात किया तो आप क्या कर सकते हो उस condition में जहां पर documents जो है properties के वो damage हो रखे उस case में क्या कर सकते हो आप कि customer के बोल सकते हो अपने documents हमें issue कर दो और हम उसको discharge करके आपको वापिस दे देंगे तो जो duplicate document issue करवाने का खर्चा आएगा वो सारा का सारा कौन bear करेगा bank bear करेगा ठीक है और case में जिसमें documents खराब हो गये उसमें 30 days timeline नहीं है उसमें timeline कितनी कर देगे 60 days मतलब 30 दिन तो थाई और 30 दिन extra किस ले दिए आपको कि duplicate documents मंगवाने के लिए ठीक है तो total 7 days का time है उसमें और जो penalty पड़ेगी हो 60 days के बाद पड़ेगी ठीक है इन case समझो किसने car loan लिया ठीक है और car loan पूरा किया और उसकी death हो जाती उस time तो उसके properties के paper किसको मिलेंगे तो उसके properties के paper मिलेंगे legal hire को जो उसका आगे वारिस होग legal hire ठीक है उसको मिलेंगे उस property के papers और यह जो condition है यहाँ पर मेन बात क्या थी आपकी 30 days 5000 और अगर document lost हो जाए तो उस case में कितना 60 days और किसकिस पर apply होता है concept तो यह किसकिस पर होता है all commercial banks पर होता है excluding payment banks जो आपके payments bank है वो सकेंडर नहीं आते है बाकि सारे commercial banks आते है ठीक है फ Japanese भी scandal included है ठीक है तो यह था आपका responsible landing conduct के बारे में बढ़ते next slide की तरफ next news आपकी regarding RBI releases list of NBFC in the upper layer तो देखो RBI ने क्या किया था पहले NBFC को चार parts में divide कर दिया था कौन-कौन सा इससे भी question आ सकता है आपका क्यूंकि जब upper layer की बात आगी तो उसका पीछे जाके वो पूछ भी सकते है total layers कितनी है तो total layers कितनी है आपकी 4 layers है कौन-कौन सी base layer, middle layer, upper layer और top layer तो देखो base layer में कौन-कौन सी NBFC आएंगी सारी non deposit taking NBFC ठीक है जिनकी asset value कितनी है 1000 crore से कम है वो सारी इसमें आएंगी base layer में साथ में pair to pair lending वाली भी आएंगी साथ में account aggregator NBFC आएंगी और साथ में financial holding companies आएंगी ठीक है यह आएंगी आपकी base layer में basic कौन सी आएंगी सबसे simple सी बात याद रखो एक वो companies आएंगे NBFC जिनकी asset value जो है वो 1000 crore से कम है 1000 crore से कम है और साथ वो क्या है non deposit taking NBFC ठीक है वो वाली आएंगी और साथ में pay to pair lending वाली और account aggregator और non operative financial holding companies middle layer में कौन सी आएंगी जिनकी asset size हो है 1000 crore से जादा है और वो क्या है non deposit NBFC non deposit taking NBFC साथ में साथ सारी की deposit taking NBFC भी middle layer में आएंगी ठीक है फिर housing finance companies भी आएंगी इसमें ठीक है फिर upper layer में कौन सी आएंगी upper layer में दखो इसने बोला है कि हमने कुछ rules and regulation मनाए है उसके according जो चीजे match करेंगी वो इसमें upper layer में आएगी ठीक है एक तो condition यह है कि जो इन्होंने rules and regulations मनाए है उसको जो match करेगी उस criteria को जो match करेगी वो आएगी upper layer में साथ ही साथ इन्होंने कहा है कि जिनकी asset size ठीक है NBFC जि इसकी asset size top 10 है ठीक है जिनके assets जो है वो top 10 list में आ रहे है तो वो भी इस upper layer में आएगी ठीक है तो इसमें देखो दो parameters है एक कि जो हमने RBI ने जो rules and regulations बनाए है ठीक है criteria करने के उसको जो match कर रहा है वो तो आएंगी upper layer में ठीक है साथ ही साथ top 10 NBFCs top 10 NBFCs किसके उपर? acid size के उपर वो भी इसमें आएंगी देखो अब जो इस top 10 NBFCs है वो इस rules and regulation को follow कर रही है इनके parameters को follow कर रही हो या ना कर रही हो ठीक है उससे मतलब नहीं है जो top 10 है वो automatically upper layer में आएंगी ठीक है और बाकी जो बची वो कैसे आएंगी जो इस parameters को follow कर रही होंगी तो आएंगी upper layer में और last है हमारी top layer तो top layer अभी तक इन्होंने का है कि vacant रहेगी ठीक है इसमें कोई NBFC include नहीं होगी पर कोई बहुत ज्यादा risk ठीक है और जिसमें बहुत ज्यादा आगे future में risk दिख रहा है ठीक है तो उसको हम consider कर सकते है top layer में डालने की वरना top layer हम NBFC basically एक तरीके से shadow banking होती है मतलब जो bank की तरह ही काम कर रहा होता है ठीक है NBFC एक ऐसी company है जो bank की तरह ही काम कर रहा होता है जो banks होते है उसमें NPA कितने दिन बाद होता है अगर कोई loan ठीक है और उसकी payment अगर 90 दिन तक नहीं होती है तो किसमें consider होता है NPA में पर NBFC में क्य ठीक है अब यहां पर एक चीज और बोली या RBA न है कि देखो banks का criteria है 90 आपका 180 तो इसको आपको change करना पड़ेगा तो RBA ने क्या बोला है कि 2024 तक ठीक है April 2024 तक आपको 180 days का criteria कहा तक लाना पड़ेगा 150 तक फिर 2025 तक आपको कितना लाना पड़ेगा यह 120 days पे और 2026 तक आपक कि total कितनी NBFC को upper layer में डाला गया तो total आपकी 15 NBFC को upper layer में डाला है ठीक है तो यह तो बनके आपका basic question पर अगर आपकी किस्मत खराब हो और question को tough करना चाहे तो वो क्या करेगा कोई 5 के नाम दे देगा आपको और बोलेगा इन में से कौन सा NBFC upper layer में नहीं आता तो वहां प आपको option को चांट असानी मिलती है ठीक है तो total कितनी NBFC को डाला गया अपर layer में 15 ठीक है total layers कितनी है चार ठीक है कौन कौन सी base, middle, upper और top तो vacant कौन सी layer रहती है हमारी top layer vacant रहती है ठीक है non deposit NBFC जिसका acid size 1050 करोड है वो कौन सी layer में आएगी तो वो आएगी आपकी middle layer में क्यों middle layer में कौन सी NBFC आती है जो non deposit taking हो और जिनका acid size कितना हो 1000 करोड से जादा हो वो आती है middle में और 1000 करोड से कम वाली किसमें आती है base layer में deposit taking NBFC किसमें आती है जिसका acid size ओ 500 करोड वो आएगी आपकी middle layer में क्यों क्यों कि सारी की deposit taking NBFC किसमें आती है आपकी middle layer में ठीक है upper layer का decision कौन करता है RBI करता है क्यों क्यूंकि उसने अपने रूल संद पैरेमिटर्स बना रखे है उसको जो जेस्टिफाइब करेगा वह आएगा अपर लेयर में और टॉप 10 NBFC जिसका asset size top 10 में आता है जिसका asset size बाकी सभी NBFC से ज़्यादा है तो जो top 10 NBFC होंगी according to their assets वो भी किसमें आएंगी अपर लेयर में ठीक है तो बढ़ते है next news की तरफ next news है हमारी regarding RBI issues new prudential regulation for AIFI अब यहाँ पर main question बनता है आपका की AIFI की full form क्या है तो AIFI की full form है all India financial institutions दूसरा question बनता है की total India में कितने AIFIs है तो total India में कितने है पांच कौन-कौन से है Exim Bank, Nabar, Nefvid, National Housing Bank और SIDBI यह 5 आपके है all India financial institutions ठीक है अब यहाँ पर बोला क्या गया है कि RBI ने बोला है कि इन पांचों को भी जो हमारे AIFIs हैं इन सब को क्या करना पड़ेगा बैसल 3 norms जो है बैसल 3 norms जो है उसकी capital requirement जो है उसको match करना पड़ेगा in short इनको भी CAR maintain करना पड़े ठीक है अब देखो RBI को यह power कौन देता है कि वो किसी भी financial institution के उपर बैसल नॉम apply करे या ना करे यह power मिलती है RBI को section 45 of RBI Act 1934 ठीक है उसके तहत यह power मिलती है अब इन पांचों को यह बैसल 3 norms कब तक लागू करने पड़ेंगे अपने उपर April 1, 2024 तक इनको यह mandatory हो जगा कि य बैसल 3 norms की तो देखो बैसल नॉम्स के उपर मैंने अलग से वीडियो ना रखिए वो आपको हमारे बैंकिंग की प्लेलिस्ट में मिल जाएगी ठीक है यहाँ पर मैं शॉर्ट फोड़ा सा ब्रीफ इंड्रेक्शन देता हूं यहाँ पर जो C.A.R. है वो कितना maintain करना पड़ टीन टाइप की होते है एक होते है आपका operational risk एक होते है आपका market risk और एक होते है आपका credit risk ठीक है तो जो बैंक की capital है उसका ratio किसके comparison में risk के comparison में उसको बोलते हैं C.A.R. और यह कितना maintain करना पड़ेगा according to Bessel Norm 3 and RBI हर बैंक को यह financial institution को 9% maintain करना पड़ेगा यह mandatory ठीक है अब ज तो tail 1 capital कितनी करने पड़ेगी इसमें maintain 7% और tail 2 capital कितनी करने पड़ेगी maintain 2% ठीक है तो यह भी आगे bifurcation है capital का ठीक है साथ में CCB भी होता है वो छोड़ी है वो आपको Bessel Norm वाली वीडियो देख लेना अगर आपने जाहाँ deep में देखना होगा cash conservation buffer वगारा भी होता है इसमे Bessel Norm 3 में ठीक है तो उस पर detail में आपको वहाँ पर मिल जाएगा बढ़ते हैं last slide की तरफ आज की तो देखिए जो last news यह काफी important है आपके examination point of view से क्यों क्योंकि इसकी importance आपके GA section में तो ही पर यह काफे ज्यादा important बन जाता है आपके descriptive part के लिए जो आपका PO mains में descriptive आएगा उस में इसके उपर एक topic आ सकता है क्योंकि UPI काफी burning issue है ठीक है काफी ज़्यादा news बन सकता आपका descriptive part में भी तो RBI ने क्या किया है RBI ने pre sanction credit lines जो है उसको allow कर दिया है UPI के थूँ ठीक है अब इसका मतलब क्या हुआ देखो जब भी हम UPI Google पर चलाते है phone पर वगरा कुछ भी ठ accounts में जो पैसा होता है उससे आप transaction करते हो UPI के थूँ ठीक है पर आप as a customer bank जाओ तो आपको क्या होता है credit lines भी provide होती है credit lines होता गया basically जैसे कि आप समझ लो CC हो गया या OD हो गया जैसे cash credit हो गया overdraft हो गया यह facility दी जाती है bank को bank के दोरा customers को इसमें आपको extra पैसा दिया जाता ह एक्स्ट्रा पैसा आपके property वगयरा सब कुछ को देख के ही देते हैं ऐसे हर किसी को नहीं देते ठीक है यह आपके FD होगी उसके पूरो OD दे देंगे आपको ठीक है तो यह extra पैसा दिया जाता है होता क्या है यह समझ लो आपको एक लाख रुपे की ODD या CC दी cash credit बोलते है ठीक है CC को एक लाख रुपे का दिया अब इसमें से समझ लो आपने 20,000 रुपेया निकाला और यूज कर लिया ठीक है तो पीछे कितना बचेगे आपके पास 80,000 रुपे तो जो 20,000 निकाला ना आपने interest आपको सिर्फ इस 20,000 पे ही pay करना पड़ेगा इस 80,000 पे आपको interest को डाल दो ठीक है तो इस पर आप multiple times cash जो है वो withdrawal कर सकते है और deposit कर सकते है ठीक है तो एक तरीके की limit होती है तो पहले क्या होता था जैसे कि आपकी bank की अपनी app होगी कोई ठीक है या फिर आप bank में physically जाओगे फिर in CC या OD से पैसे निकाल के अपने saving में डालोगे ठीक है या bank के या internet banking जो bank provide करता है उसके थुरू या फिर आप personally bank में जाके कर सकते हो ठीक है तो इनसे पैसे निकाल के अपने saving डालोगे फिर UPI पर transaction करोगे तो अब RBI क्या बोल रहा है कि CC accounts या OD accounts है यह भी आप UPI पर link कर पाओगे और इसके थुरू आप direct transaction कर सकते हो पहले आपको transfer करने क ज़रूत नहीं saving account में आप इनसे direct transfer कर सकते हो तो यह जो power है यह जो act कर रहे है यह जो rule ला रहे है यह किस section के तहत ला रहे है section 10D with section 18 of payment settlement act 2007 के तहत यह apply कर रहे है UPI में ठीक है अब यहाँ पर देखो UPI के news में क्यों है क्योंकि अभी recently UPI light भी launch हुआ है ठीक है UPI light में क्या है कि आप बीना password के direct transaction कर सकते हो मतला आपने scan किया और सीधा आपके account से पैसे कर जाएंगे ठीक है तो देखो यहाँ पर password का involvement नहीं है तो इसकी limit कम रखी है तो पहले इसकी limit थी रूपीज 200 per transaction पर अब इसको बढ़ा दिया आप कितना कर दिया है रूपीज 500 per transaction ठीक है और यह ठीक है wallet होगा इसमें पहले आपको wallet में पैसे डालने पड़ेंगे फिर उससे आप transaction करोगे तो wallet की limit कितनी है wallet की limit है रूपीज 2,000 मतला एक बड़ी आपने 2000 रूपे इसमें डाल दिये फिर उससे आप कितने भी transaction करते रहो ठीक है और maximum कितनी कर पाऊगे उसमें से 500 रूपे पर फिर चूज करोगे जैसे उसमें ना IVR बोलेगा कि आपको यह facility चाहिए तो एक दबाईए English लिए दो दबाईए पे करने के दिरी दबाईए वैसे करके तो उसमें आप चूज करोगे और थर्ड क्या होगा आपका थर्ड हो जाएगा आपकी payment ठीक है तो जो payment होती है वि जैसे किसी कस्टमर के पर फोन करो तो आगे से एक automatic आवाज नहीं है कि हिंदी के लिए एक दबाईए दो दबाईए वह होता है आपका IVR ठीक है interactive voice response और तीसरा मेतल कौन सा है ओ यह OEM technology जो कि आपकी company phone वाली बनाती है ठीक है इसको बोलते क्या है original equipment manufacturer ठीक है original equipment manufacturer sound based technology तो इन 3 के थरू आप UPI 123 के थरू payment कर सकते हो और इसके आपको net के भी ज़रूत नहीं है ठीक है तो बिना net के भी आप UPI payment कर सकते हो बिल्कुल कर सकते हो UPI light के थरू ठीक है और UPI में अब क्या facility दी देखिए three sanction credit lines को account भी आप attach कर पाऊगे ठीक है तो यह था आज के लिए बहुत ही नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे कल तक मैं और अपलोड कर दूँगा RBA की बची जो भी न्यूज है ठीक है एक्चुली में मेरा क्या था अभी जैब का paper थे ठीक है तो मैं इसलिए उसमें busy था और उससे पहले मेरा audit का काम चला हो था bank में तो इसलिए में कुछ ताइम नहीं म